जो तीसरा एक्सरसाइज है वो ये है द स्क्रीन एक्सरसाइज. स्क्रीन का मतलब यहाँ पर है पर्दा। कैसा पर्दा? तो जैसे कंप्यूटर का स्क्रीन होता है, टीवी का स्क्रीन होता है, या आप थिएटर में जाते हैं वहाँ पर स्क्रीन होता है, वो वाली एक्सरसाइज। अब इसमें करना क्या है, ऑब्वियसली मैंने जब टीवी, थिएटर ये सब नाम दिया है तो ऑब्वियसली इसमें आपको एक तरह की एक्टिंग करनी है या आ, एक और एक दर्शक के रूप में बैठना है। और जैसे आप मूवी देखते हैं और मूवी में हीरो से आपको लगाव हो जाता है, कुछ ऐसी चीज़ आपको अपने साथ ही करनी है। बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्सरसाइज है ये। Let's see what happens. When emotions have taken you over, जब इमोशंस मतलब भावनाएँ हैव टेकन यू ओवर मतलब भावनाओं ने आप पर कंट्रोल कर लिया हो, यानी भावना भावनाएँ आपके बस में ना हो, ठीक है, टेकन यू ओवर आपके बस में ना हो, it becomes nearly impossible to think clearly. तब क्या होता है, ये नियरली का मतलब लगभग, लगभग ये असंभव बन जाता है कि हम कुछ भी क्लियरली सोच सकें, मतलब स्पष्ट सोच सकें, ये हमारे लिए असंभव हो जाता है जब भावनाएँ हम पर हावी हो जाती हैं तो, ठीक है। Then it becomes very easy to make unwise decisions. उसके बाद बहुत आसान हो जाता है अनवाइज डिसीजंस लेना। अनवाइज का मतलब होता है कि एक तरह से विवेकहीन आप कह सकते हैं, ठीक है, एक बुद्धिहीन डिसीजन लेना या बुद्धिहीन कई सारे डिसीजंस लेना आपके लिए आसान हो जाता है। और टू अग्री टू समथिंग, या तो किसी चीज़ से सहमत हो जाना भी आसान हो जाता है, which is not to your advantage. ऐसी चीज़ से सहमत हो, हो जाना कि जो आपके लाभ में नहीं है, आपके हित में नहीं है, उस चीज़ से भी आप सहमत हो जाते हैं, यानी आप ना नहीं कह पाते। और ऐसा तभी होता है जब emotions have taken you over, emotions ने आप पर कब्जा कर लिया हो, आप पर वो इमोशंस हावी हो गए हो। इमोशंस का मतलब ही मैंने आपको बताया हुआ है पहले ही कि इसका मतलब होता है भावनाएँ। भावनाएँ कई तरह की होती हैं, गुस्सा, जलन, खुशी, द्वेष, वैर, वैर भाव, ये सब भावनाएँ कई तरह की भावना हो, भावनाएँ होती हैं। तो बहुत सारी भावनाएँ जब आपके ऊपर, आपको एक तरह से आपके ऊपर हावी हो जाती हैं, तब ऐसा होता है आपके साथ।
The screen exercise shows you how to step back. अब स्क्रीन एक्सरसाइज आपको ये बताता है कि कैसे स्टेप बैक करें। स्टेप बैक का मतलब कैसे पीछे हटें and emotionally detach yourself from your current situation, और आप भावनात्मक रूप से कैसे डिटैच कर सकें अपने आप को। डिटैच करना मतलब अलग करना। ये डिटैच जो है वो अटैच का विरुद्धार्थी शब्द है। अटैच मतलब जोड़ लेना, जुड़ जाना, और डिटैच मतलब अलग करना। तो ये आपको बताता है कि कैसे आप भावनात्मक रूप से अपने आप को डिटैच कर सकते हैं फ्रॉम योर करंट सिचुएशन. आप अपने वर्तमान, अपनी परिस्थिति से अपने आप को कैसे इमोशनली डिटैच कर सकते हैं, सो that जिससे कि you can see more clearly what is going on, जिससे कि आप देख सकें और अधिक स्पष्टता से कि आखिर हो क्या रहा है आपकी लाइफ में, खुद ही आपको नहीं पता चलता है, ठीक है। तो ये एक्सरसाइज आपको हेल्प करेगा। अब कैसे? Taking an outsider's point of view. अगर आपको एक आउटसाइडर का पॉइंट ऑफ व्यू रखना है, आउटसाइडर का मतलब हम मूवी देखने जाते हैं, मूवी का हम हिस्सा नहीं होते हैं, ठीक है। मूवी में कई कैरेक्टर्स होते हैं तो वो सब इनसाइडर्स हैं, हम खाली मूवी देखने जाते हैं तो हम आउटसाइडर्स हैं। जैसे हम टीवी पे भी कोई घर की कोई कहानी देखते हैं तो हमें सब पता चल जाता है कि अरे ये विलन है, ये हीरो है, ये बहुत अच्छा है, ये जो भी कुछ है, तो ये हमें पता चलता है, पर उन कैरेक्टर्स को नहीं पता चलता। उनको बाद में रियलाइज़ होता है जब वो देखते हैं अपने आँखों से, लेकिन हम तो सब कुछ देख रहे हैं, तो हम आउटसाइडर्स हैं, ठीक है। तो taking an outsider's point of view and imagining another person in your situation, आप क्या कीजिए कि आपकी जो सिचुएशन है आप उसमें कल्पना कीजिए किसी और व्यक्ति को रख के, ठीक है। फिर से taking an outsider's point of view, एक बाहरी व्यक्ति के पॉइंट ऑफ व्यू को लेते हुए, and imagining another person in your situation, आपके सिचुएशन में दूसरे व्यक्ति को की कल्पना करते करना will put a new perspective. Will put a new perspective का मतलब है कि एक नया दृष्टिकोण आपको देगा ऑन योर स्ट्रेस प्रॉब्लम, मतलब आप नए तरीके से देख पाएंगे। फिर से मैं बता दूं, पुट अ न्यू पर्सपेक्टिव का मतलब एक नया दृष्टिकोण देना और साफ तरीके से बताना, ठीक है। तो ये आपको और साफ तरीके से बताएगा, नया दृष्टिकोण देगा ऑन योर स्ट्रेस प्रॉब्लम, आपके तनाव की जो समस्या है उस पर। So you can evaluate more clear calmly, जिससे कि आप इवैल्यूएट कर सकते हैं। इवैल्यूएट करना मतलब जांच कर सकते हैं, ठीक है, मूल्यांकन कर सकते हैं मोर कामली, और भी शांति से, what needs to be done, कि क्या करना चाहिए उसके बारे में आप शांति से मूल्यांकन कर सकते हैं किसी भी प्रॉब्लम का, ठीक है। कौन सी प्रॉब्लम? स्ट्रेस से रिलेटेड प्रॉब्लम का।
अब ये एक्सरसाइज कैसे करनी है, ठीक है, देख लेते हैं। विद योर आइज़ क्लोज्ड, अपनी आँखें बंद करनी है आपको। थिंक अबाउट द सिचुएशन, उस सिचुएशन के बारे में सोचिए that is currently causing you stress, जो कि वर्तमान समय में, करंटली का मतलब हाल फिलहाल में, कॉजिंग यू स्ट्रेस, आपको तनाव दे रहा है, ठीक है, उस सिचुएशन के बारे में सोचिए। इमेजिन, कल्पना कीजिए, प्रोजेक्टिंग द सिचुएशन, कि आपने उस सिचुएशन को, जैसे आपने प्रोजेक्टर देखा होगा तो प्रोजेक्टर क्या करता है, जो स्क्रीन होती है उस पर वो प्रोजेक्ट करता है, मतलब प्रस्तुत करता है। तो प्रोजेक्टिंग मतलब प्रस्तुत करना। तो इमेजिन कि आप प्रस्तुत कर रहे हैं सिचुएशन को ऑन टू अ स्क्रीन, उस स्क्रीन पर सिचुएशन को प्रोजेक्ट कर रहे हैं इन योर माइंड, आपके माइंड में, मतलब मन में ये सब चल रहा है, कल्पना चल रही है, आप प्रोजेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। As if it were a film, जैसे कि कोई मूवी चल रही हो, यू आर वॉचिंग, आप देख रहे हो उसे। Include only what has really happened, आप वही चीज़ इंक्लूड कीजिए जो सच में हुई है, काल्पनिक नहीं, या हो सकती है वो भी नहीं। या देखिए यहाँ पर लिखा है not what you are afraid might happen, वो चीज़ कल इंक्लूड मत कीजिए कि जिससे आप डर रहे हैं कि वो हो सकता है। माइट हैपन का मतलब हो सकता है, उस, उससे आपको डर लग रहा है ये सोच कर कि ये हो सकता है, ऐसी चीज़ इंक्लूड मत कीजिए। जो चीज़ सच में हुई वही इंक्लूड कीजिए, ठीक है, रियली हैपन, सच में हुई। फिर क्या करना है, replace yourself in the film. अब आप अपने आप को फिल्म में रिप्लेस कर दीजिए with someone else of the same gender. मतलब उस फिल्म में अब आपकी सिचुएशन है तो आप पहले तो यही कल्पना करेंगे कि अरे मेरी सिचुएशन है तो इस फिल्म में तो मैं ही मेन कैरेक्टर रहूँगा, लेकिन आपको यहीं पर क्या करना है, आपको अपने आप को बदल देना है किसी और से, someone else of the same gender, ठीक है, उसी जेंडर, उसी लिंग के व्यक्ति से आप बदल देंगे। जैसे कि आपकी उम्र अगर सेवनटीन है या सिक्सटीन है तो आप उसी उम्र के व्यक्ति को सामने रख देंगे। अगर गर्ल हैं आप तो गर्ल सामने, या बॉय है तो बॉय सामने, ठीक है। अब आगे क्या होगा देखते हैं। तो लिखा है watch the film as an outsider observer, outside observer. अब फिल्म को आप ऐसे देखिए जैसे कि आप आउटसाइड, बाहर से ऑब्जर्व कर रहे हैं, जैसे कि आप थिएटर में जाते हैं और ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है, आप ऐसे फिल्म देखिए। How do you feel about what is going on in the film. अब आप कैसा महसूस करते हैं फिल्म में जो भी चल रहा है उसके बारे में आप कैसा महसूस करते हैं।
What advice would you give the person who is replacing you on the screen? आप उस व्यक्ति को जो कि आपको रिप्लेस कर रहा है, आपकी जगह पर है स्क्रीन पर, उसको आप क्या एडवाइस देंगे? क्योंकि होता है ना, आप मूवी देखते हैं तो आपके मन में ऐसा आता है, अरे यार उसको क्यों नहीं, हीरो ने बदला क्यों नहीं लिया, या तो हीरो ने उसको क्यों नहीं जवाब दिया, अरे यही विलन है, तुझे पता नहीं है, इस तरह से हमारे मन में आता है। तो यहाँ पर भी वही करना है, ठीक है। Open your eyes again and act on your own advices. अब आपने जो एडवाइस उसको दिया होगा, यानी, यानी कि आप वो एडवाइस आपके लिए ही है, ठीक है। तो open your eyes and eyes again, आप अपनी आंखें खोल दीजिए and act on your own advices, और आप उन्हीं एडवाइसेस पर काम कीजिए। तो ये बहुत सिंपल है, ठीक है। क्योंकि तब जब इमोशंस हमारे मन में चल रहे होते हैं ना, तब क्या होता है कि कोई पर्टिकुलर या एक क्लियर विचार आपके मन में नहीं आता या कंक्लूजन भी नहीं निकलता है। तो इस तरह से करने से हो सकता है कि आपको कुछ आइडिया आ जाए और जो एडवाइस आप उस व्यक्ति को देना चाहते थे वही एडवाइस आप अपने आप को दीजिए और उसी पर काम कीजिए, ठीक है। और ये जो लास्ट है एंटिसिपेटिंग सक्सेस, वो नेक्स्ट वीडियो में।